बिसमिल्लाय रह्मान रहीम अस्सलाम उलाइकूम इवर्स कुकिंग चैनल लखनू में आज कच्छे आमकी नौरतन छटनी बनेगी जोगी बहुत ही उम्दा होती है जबरदस इसका जायका होता है और खोशबू तो बहुत ही उम्दा पोरे घर में फैल जाती है तो इवर्स य वीडियो का मेंसे सबसे पहले पहुंचेगा तो इवर्स इससे जरूर बनाएए आप बहुत ही उम्दा होती है और बहुत आसान ही से बन जाती है कोई मुश्किल नहीं होता है इससे बनाना और जबरदस इसका जायका होता खुश्बू भी बहुत उम्दा होती है तो माइन आदा चमा से कम और सौंफ एक चमा से कम यानी वन टी स्पून से कम है और दस बारा दाने मेथी के हैं यह देखे तेल गरब हो चुका है पतिली में में होटेबल स्पून आयल लिया आप कोई भी कोकिंग आयल ले और इसमें हमने यह तीन लसन की कलियां डाल दी है लं काटली ले यह हमने दस बारा बता लुम काटली में बार एक और एक चोटा टुक्ड़ा नारेल का इस तरह से लंबाई में स्लाइस कर लिया है और पांच छो आरे बिगा के और इसको काटली में इसको भून लेंगे यह भून जाएगा ता फिर बताते हैं आगे हम इसे यह इस तरह से इसको भून लेंगे, इसमें से अच्छी खुश्बू आने लगी, बहुत ही उम्दा आ रही है खुश्बू, अब इसे ये कच्छाव हमने इस तरह से छील करके काट लिया है, ये देखे इस तरह से पतले-पतले काट लिया है, लंबाई में काट आ है, और इसे आम डाल दिये कच्छाम यानिके, अब इसको भी भून लेंगे, तिन चार मिनट भूनेंगे इसको अच्छी तरह से, ये भूनने के बाद इसमें हम इस तरह से पानी डालेंगे, अधी कटोरी, ये भून गया है, ये देखे अच्छी तरह से, कुश्बू बहुत उम्दा आ अच्छी तरह से, आम, ये देखे डाल दिया हमने और इसको मिक्स कर दिया, पानी को, और ये पकाएंगे, पांच मिनट तक ढख के, और पांच मिनट के बाद देखते हैं, खोल के, ये देखे, पक रहा है, और गल गया है, आम अच्छी तरह से, ये देखे, बहुत उम्दा तैयार हो रही ही पुश्बू जबरदस इसमें आ रही है और इसमें आप काला नमग डाल देंगे आदा चमस से कम यानि हाफटी स्पून है यह भी मिक्स और यह शकर डालेंगे यह 9 टबिलेंगे आगर कम लागी तो और बाद में डालेंगे वह भी बता देंगे हम आपको कितनी डाली हैं अगर आपनों इसमें शकर ना डालना चाहें गुर्ड डाल ले वह आपकी मर्जी है कि यह देखे मिक्स कर दिया इसको भी पका लेंगे दो तीम निर तक यह देखे पक रहा है अच्छे तरह से शकर हो चुकिए गल गई इसमें और हलका सा एक तार सा भी आने लगेगा मंदब एक तार शुरुआत रहेगी तार नहीं आना चाहिए इसमें यह देखे इस तरह से ह हो गया ही और हमने इसमें चक्षने के बाद फूर टेबल स्पून और डाल दी हमने शकर वह भी पका लिया है कम लग रही थी हमें और यह देखे तैयार हो गई है और इसका फ्लेम आफ कर देंगे और थंडा होने पर निकाल के फिर आपको दिखाते हैं यह देखे कितनी बे करें वीडियो अच्छी लागे तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें उससे आपको और भी अच्छी सची वीडियो देखने को मिलेगी बेल आइक उनको भी जरूर प्रेस करें उससे आपको हर नई वीडियो का मेस्स सबसे पहले पहुंचेगा तो मुझे अपनी दौा में जरूर याद रखें अस्सलाम अलेकूम